Everybody, welcome to my channel study tutorial. Today जो वीडियो है वो बहुत ही स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज हम डिस्कस करेंगे mcqs। ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड थे कि प्लीज़ mcqs करवाए जाएं, तो हियर इट इज़. सो अब हम करते हैं इसके mcqs। सो आपका फर्स्ट क्वेश्चन रहा यहाँ पर, उसने क्या पूछा है, the value of this is what. ठीक है, इसकी आपको वैल्यू निकालनी है, फोर आपको ऑप्शन दे रखे हैं, तो स्टार्ट करते हैं। बहुत ही बेसिक सा समय, बेसिक से स्टार्टिंग करते हैं तो फिर हम आगे आगे चलते जाएंगे कॉम्प्लिकेटेड की तरफ। सबसे पहले आपको पता है कि जब आपको दो ब्रैकेट दे रखी होती हैं तो आपको क्या करना होता है। जैसे आपके पास ये है three plus under root three, three minus under root three. So आप क्या कीजिए, सबसे पहले थ्री को मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये जो आपका थ्री है इसको आप किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, मैं आपको ना थोड़ा नीट एंड क्लीन वे में बताती हूँ। देखिए, रुक जाइए एक मिनट। देखिए आपके पास ये है three plus under root three, three minus under root three. सबसे पहले आप क्या कीजिए, सबसे पहले ये जो आपके पास थ्री है इसको आप इस सारी ब्रैकेट के साथ क्या कीजिए, मल्टीप्लाई कीजिए। ठीक है, मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास क्या आएगा, three three minus under root three plus, अब आप क्या करिए यहाँ पर, ये जो आपका अंडर रूट थ्री है इसको आप इस सारी ब्रैकेट के साथ क्या कीजिए, मल्टीप्लाई कीजिए। कैसे लिखोगे आप, under root three three minus under root three. अब मल्टीप्लाई कैसे करना है वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए मल्टीप्लाई आपको कैसे करना है इसको देखिए इधर। सबसे पहले ये स्टेप लिख दिया मैंने, आपको खोल कर बता दिया। अगर आप थ्री को थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो तो आपका क्या आ रहा है, नाइन आ रहा है। अगर आप थ्री को अंडर रूट थ्री के साथ कर रहे हो तो आपका यही रहेगा। ठीक है, फिर आप थ्री को अंडर रूट थ्री के साथ कर रहे हो वही रहेगा। अब ये कंसेप्ट बहुत ही समझने वाला है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा मिस्टेक होती है कि अगर मैं अंडर रूट थ्री को अंडर रूट थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो मेरे पास क्या आएगा। सीधी सीधी सी बात है आपकी, अगर यहाँ पर अंडर रूट लगा है दोनों के साथ, अंदर वाला नंबर क्या आपका सेम है तो वो नंबर सिर्फ एक बार आपका आएगा, कोई उसके साथ अंडर रूट नहीं आएगा। सीधा कंसेप्ट याद रखिए आप, ठीक है, कुछ ज़्यादा अपने माइंड में कॉम्प्लिकेशन करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, समझ लग गई यहाँ पर आपका थ्री कैसे आया। अब देखिए आपने क्या करना है, ये दोनों कैंसिल हो रहे हैं। क्यों कैंसिल हो रहे हैं, अगर एक ना पॉजिटिव एक ना नेगेटिव है तो वो कैंसिल ही हो जाएगी। क्यों, अगर वो सेम है तो। ठीक है, अब देखिए तो आपने जब इसको सोल्यूशन, अगर आप जब आपने इसको सॉल्व करना स्टार्ट करा तो ये चीज़ें तो आपकी कैंसिल होगी। अगर आप नाइन में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे you will get what, six. ठीक है, so six is your required answer. Next देखिए आप, नेक्स्ट में आप क्या करोगे, ये रहा आपका सेकंड सम। उसने बोला इसकी वैल्यू निकालो। जब भी आपके पास क्या आ रहा है, कोई होल स्क्वायर है तो आपको पता चल रहा है कि आप ये फॉर्मूला लगाओगे। कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाओगे। That will equal to what, A square plus B square plus two A B. करने की यहाँ पर बात क्या है, करने की बात यहाँ पर यह है कि आपने बस कॉफिशिएंट को क्या करी जाना है, आपने सीधा आपने इसको लिखी जाना है। देखो यहाँ पर आप आपका ए क्या दे रखा है आपको अंडर रूट फाइव, वो लिख लिया आपने। यहाँ पर बी क्या दे रखा है आपका अंडर रूट टू, वो लिख लिया आपने। ये सारा का सारा जो भी आपको वैल्यूज़ दे रखी हैं आपने रिक्वायर्ड जो आपका फॉर्मूला है, कौन सा फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले में आपने पुट कर देनी है, ठीक है। जब आपने पुट कर दी, ए की वैल्यू क्या थी आपकी अंडर रूट फाइव पुट कर दी, कहाँ पर पुट की, यहाँ पर पुट की। बी की वैल्यू क्या थी आपकी अंडर रूट टू को कहाँ पर पुट की, यहाँ पर पुट कर दी। जब फिर से वही कंसेप्ट, आप मेरे को आप बताओगे, मैं नहीं बताऊँगी, ठीक है। जब आप क्या कर रहे हो, अंडर रूट फाइव को अंडर रूट फाइव के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो, ठीक है। नंबर क्या है दोनों अंदर सेम है, बाहर क्या है दोनों के साथ अंडर रूट है, तो नंबर क्या आ जाएगा, सिर्फ एक बार आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली यही हमने किसके साथ करा, यहाँ पर हमने टू के साथ किया। अब यहाँ पर क्या आपका है, जब फाइव है और टू है, ठीक है, दोनों मल्टीप्लाई तो हो जाएंगे बट अंडर रूट नहीं जाएगा, ठीक है। एडिशन सिर्फ उनकी होगी जो कि आपके सेम सेम है, बाकी की एडिशन नहीं हो सकती यहाँ पर आपकी, ठीक है। यहाँ पर एडिशन किसकी हो रही है, सिर्फ फाइव और टू की हो रही है। क्यों हो रही है, क्योंकि उनके साथ अंडर रूट नहीं लगा है, सीधे नंबर है, ठीक है। और बाकी का ये आपका ऐसे ही आ जाएगा। So this is your required answer. Next करते हैं। So here is your next question. उसने बोला इसकी वैल्यू क्या होगी। अब ये देखो, ये चीज़ आपको गिवन दे रखी है, लिख लेना आपने, ठीक है। अब आपने, आपको ये वाला फॉर्मूला पता है, नहीं पता है तो वीडियो में आपको मैं लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, उसको ज़रूर वॉच कीजिएगा आप, ठीक है। ए प्लस बी है, ए माइनस बी है, उसका फॉर्मूला क्या होता है आपका, A square minus B square होता है। ए आपके पास क्या इधर दे रखा है, फाइव दे रखा है। बी आपके पास क्या दे रखा है, अंडर रूट फाइव दे रखा है। सारी की सारी जो भी आपको वैल्यूज़ दे रखी है आपने किस में पुट कर देनी है, इस वाले फॉर्मूले में पुट कर देनी है। यहाँ पर लिखा, यहाँ पर लिखा। अब आप फाइव का फाइव, फाइव का फाइव के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो तो what do you get, twenty five. फिर से वही बात, अंडर रूट फाइव को अंडर रूट फाइव के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो तो क्या आ जाएगा, अकेला फाइव आ जाएगा, ठीक है। I hope कि आपको अंडर रूट वाली मल्टीप्लिकेशन ज़रूर अच्छे से समझ लग गई होगी। अब देखिए ट्वेंटी फाइव में से अगर आप फाइव सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आ जाएगा, twenty. So D option is your correct answer. Next देखिए आप, द वैल्यू ऑफ दिस, ये आपका इतना ईजी सम है, इसको ज़रा भी आपने कॉम्प्लिकेट नहीं करना है। देखो जब भी किसी की पावर क्या होगी ज़ीरो, तो वो ऑलवेज किसके इक्वल होगा, वन के इक्वल। डजेंट मैटर यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अगर टू हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, सिक्स हो गया, वन हो गया, क्या भी होगा, उसका आंसर हमेशा क्या आएगा आपका, वन आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या दे रखा था, आपको दे रखा था थ्री की पावर ज़ीरो, तो क्या हो गई वन, फोर की पावर ज़ीरो क्या हो गई वन। अब आपको सीधा का सीधा पता चल रहा है कि वन में से वन जाएगा तो क्या आ जाएगा, ज़ीरो। ज़ीरो को मैं किसी भी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करूंगी तो मेरा आंसर भी क्या आ जाएगा, ज़ीरो ही आ जाएगा। सो आपको फाइव को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करके भी देखने की ज़रूरत नहीं है कि वो ट्वेंटी फाइव आ रहा है, सीधा आपका आंसर क्या आएगा, ज़ीरो, ठीक है। क्लियर हो गया, आगे चलते हैं। So here is your fifth question. उसने बोला कि क्या इसको सॉल्व करके क्या इनमें से वैल्यूज़ आपकी आ रही हैं। सबसे पहले आपने जो रिक्वायर्ड है दिखा, लिखा आपने। अब देखो बेसिकली आपको ये करना होता है कि नीचे वाले ना आपने सेम बनाने होते हैं ताकि कि आप उनको कंपेयर कर सको, ठीक है। अब देखो आप क्या करोगे, जैसे आपका था थ्री, थ्री की power three x minus five, ठीक है। अगर आपको उसको नीचे लेकर आना है, ठीक है, डाउन लेकर आना है, तो पहले आप ऊपर वन लिखोगे, नीचे आपका क्या आएगा, थ्री आएगा। अब देखो यहाँ पर फाइव क्या था, नेगेटिव का, तो नीचे जाकर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, उसको हमने आगे लिखते हैं। यहाँ पर थ्री क्या था, थ्री एक्स क्या था, पॉजिटिव, तो नीचे जाकर क्या हो जाएगा वो नेगेटिव। सो यहाँ से ये वाला स्टेप आया, क्लियर हो गया आपको कैसे आया स्टेप। नेक्स्ट देखिए, आगे देखिए आप, फिर आपने ये जो आपका नाइन है, आपको पता है कि थ्री को आप थ्री के साथ दो बार मल्टीप्लाई करोगे तो आपका नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो उसको आप ऐसे लिख सकते हो थ्री का स्क्वायर बाहर एक्स तो आपका साथ ही साथ चल ही रहा है, ठीक है। अब आपने देखा कि आपकी सारी चीज़ें तो सेम हो गई, मतलब यहाँ पर भी वन की वन बाई थ्री है, यहाँ पर भी one by three, it means हम इन दोनों को भी कंपेयर कर सकते हैं। तो आपने इन दोनों को क्या कर दिया, कंपेयर कर दिया। कंपेयर करने के बाद आपके पास क्या आ गया, ये आ गया। थ्री एक्स आपको इधर नहीं चाहिए था, आप किधर ले जाएंगे, उधर ले जाएंगे। उधर लेकर गए तो आपको two x plus three x को करना आता ही है, तो वो क्या आ जाएगा, फाइव एक्स। अगर किसी को ये नहीं आता तो मैं आपको बता देती हूँ कि आपको इसको कैसे ऐड करते हैं। देखिए जब आपके पास ऐसे आ जाता है ना बच्चे, देखिए two x plus three x, तो हमेशा क्या करते हैं, जो चीज़ कॉमन निकल रही है उनको बाहर निकाल दो। बाहर निकाल दिया, अंदर क्या बच रहा है आपका, टू प्लस थ्री एक्स तो बाहर ऐसे ही आ जाएगा, इन दोनों को प्लस करोगे क्या आ जाएगा, फाइव एक्स को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, फाइव एक्स आ जाएगा। क्लियर हो गया डाउट? अब है किसी के मन में डाउट? नहीं है ना? चलो नेक्स्ट चलते हैं। सो यहाँ पर ये आ गया। अब जो चीज़ आपको चाहिए तो उसको आप निकाल लो, सिंपल सी बात है। यहाँ पर एक्स एक्स दे रखा है, मतलब एक्स ही निकालना होगा आपने इधर, ठीक है ना। सो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, जब आप five x equal to five है, ठीक है, एक्स एक साइड रहने दो, फाइव को फाइव के साइड डिवाइड कर दो तो क्या आ जाएगा, वन ही आ जाएगा। सो एक्स की वैल्यू आपकी क्या आ गई, वन आ गई। कौन सी ऑप्शन करेक्ट होगी आपकी, ए वाली। नेक्स्ट चलिए सिक्स के ऊपर आप देखिए, उसने बोला है द वैल्यू ऑफ, इस नंबर की क्या वैल्यू होगी, डर नहीं जाना कि क्या करना है, बहुत सिंपल सम है, एक बार देखिए साफ साफ आपको पता चल जाएगा। जो रिक्वायर्ड आपको गिवन दे रखा लिख लीजिए। लिखने के बाद देखिए क्या करेंगे आप, आपको वैल्यू किसकी दे रखी है, एक्स की वैल्यू दे रखी है, यहाँ पर भी सब क्या है, सारा एक्स में ही है, तो क्या लिखोगे आप, सबसे पहले एक्स की वैल्यू टू है, यहाँ पर टू लिख दी। देन आपके पास क्या है, प्लस प्लस लिख दिया। देन आपके पास क्या है, एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी है, टू लिख दी। देन आपके पास क्या है, एक्स की पावर एक्स है, ठीक है, एक्स की आपकी पावर एक्स है, और एक्स आपके पास क्या है, आपके पास क्या है, टू है, तो टू आप कहाँ पर लिखोगे, यहाँ पर लिखोगे। टू की पावर भी क्या है आपकी, टू है, पता है ना टू की पावर टू किसकी इक्वल होती है, इसका मतलब होता है टू इंटू टू, और वो किसके इक्वल हो जाएगी आपकी, फोर के इक्वल हो जाएगी। जब आपने टू को फोर के साथ मल्टीप्लाई किया तो आपके पास क्या आ गया, एट आ गया। जब आपने एट में से प्लस टू कर दिया आपके पास कितना आ गया, टेन आ गया, ठीक है। सो जो आपकी ऑप्शन नंबर ए है that is your required answer, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। सो ये रहा आपका seven sum. The sum of the rational and irrational number is irrational number. जब आप रैशनल में क्या ऐड कर रहे हो इर्रेशनल, तो वो भी आपका क्या आएगा, इर्रेशनल। ये आपका टेंथ क्लास में भी यूज़ होगा, नाइन्थ क्लास में भी यूज़ होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसको भूलना नहीं है कभी भी, ठीक है, बिकॉज टेंथ में भी यही कंसेप्ट आपके चलते जाएंगे। एट्थ देखिए, अगर एक्स की वैल्यू इसके इक्वल है, इसकी वैल्यू इसके इक्वल है, तो पी की वैल्यू किसके इक्वल होगी। ये आपको मैंने दो ऑप्शन दे रखे हैं, सिर्फ दो ऑप्शन, ठीक है। देखो कैसे करना है आपने इसको, बहुत ही ईजी सा, मैं ये नहीं देखना लेंथ बड़ी है, मैंने आपके लिए स्टेप्स को खोल खोल कर लिखा। जो गिवन है उसको आपने क्या कर लिया, लिख लिया। इसको आपने क्या लेट कर लिया, वन लेट कर लिया। अब आपने देखा कि इसमें से आपको क्या करना पड़ता, एक्स की वैल्यू को आपको निकालना पड़ता। यहाँ पर आपको सीधी की सीधी दे रखी है तो सीधी की सीधी यहाँ पर क्या कर दीजिए, पुट कर दीजिए। पुट करने के बाद कहाँ पर पुट करनी है आपको, ये मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। देखिए ये जो आपकी एक्स की वैल्यू है ये आपने यहाँ पर पुट करनी है नीचे। यहाँ पर आपने पुट करने के बाद आपके पास ये वाला स्टेप आ गया, एरो को आपने ध्यान से देखना है, ठीक है।
सबसे पहले इसकी वैल्यू कहाँ पर पुट की, यहाँ पर, और फिर यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या कर दी आपने, लिख दी, ठीक है। लिखने के बाद आप देखिए क्या आया आपका, देखिए ध्यान से देखिए, लिखने के बाद आपका ये आया और ये ऊपर जाकर क्या हो जाएगा, फाइव बाई वन हो जाएगा। जब आप फाइव को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। और नीचे क्या आपका चल रहा है, अंडर रूट सेवन चल रहा है। ये आपका किसके इक्वल है, पी अंडर रूट सेवन के इक्वल है। आपको पता है कि जो चीज़ें आई होती है वो आप सिर्फ एक साइड रख लेते हैं, उसको आप दोबारा दोबारा इधर उधर नहीं करना, एक साइड बस रख लिया उसको तो रख लिया, उसको दोबारा बार बार हिलाना नहीं है। यहाँ पर मल्टीप्लाई तो नीचे जाकर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। ये चीज़ को आपका पता ही है कि अगर नंबर अंदर सेम है, बाहर क्या है आपका अंडर रूट, तो वो नंबर ही आ जाता है, ठीक है। सो ये required answer is what, twenty five by seven. So this is your correct answer. So अब नेक्स्ट और करते हैं। सो ये देखिए बहुत ही ईजी सम है, सीधा का सीधा आपकी यहाँ पर आइडेंटिटी यूज़ होगी। जिन बच्चों को आइडेंटिटीज़ आती हैं, ठीक है, उनके लिए तो ये बहुत ही ईजी है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी वीडियो का, अगर आपने नहीं वो वीडियो देखी है प्लीज़ पहले जाकर उसको देखो, फिर आप एंड में यहाँ पर आइएगा, ठीक है। अगर यहाँ से स्टार्टिंग करोगे ना तो पीछे वाला कंसेप्ट भी क्लियर नहीं होगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, उस वीडियो को ज़रूर वॉच करना। ये देखो, ये आपको दे रखा है इधर, ठीक है। उसने बोला है कि क्या इनमें से इसका आंसर है, ये आपने बताना, आपको ध्यान से देखना है इधर क्या किस फॉर्मूले को आपको पता है, A plus B A minus B किसके इक्वल होता है, A square minus B square के इक्वल होता है। जो हम पीछे करते हैं क्या करना स्टार्ट कर देना, कंपैरिजन करना स्टार्ट कर देना। ए की वैल्यू आपको क्या दे रखी है इधर, under root two, under root A दे रखी है, बी की वैल्यू क्या दे रखी है, अंडर रूट बी दे रखी है। जो ये दोनों वैल्यू आपको दे रखी है किधर पुट कर देनी है आपने, इस फॉर्मूले में पुट कर देनी है। पुट करने के बाद आपको ये भी चीज़ का पता है कि अगर under root A under root A के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, अंदर वाला नंबर आपका सेम है तो वो सीधा नंबर ही आ जा, आपका आ जाएगा। सो ये required answer is what, A minus B, A minus B कहाँ पर है, यहाँ पर है। तो आपकी बी ऑप्शन क्या हो गई, करेक्ट हो गई। समझ लगा ये सम कि नहीं लगा, आई होप लग ही गया होगा आपको, ठीक है। टेंथ देखिए आप, उसने बोला आपने इसकी वैल्यू निकालनी है। अब एक चीज़ आप ध्यान से याद रखना कि क्या है, जब भी किसी की पावर ऊपर ज़ीरो आएगी तो उसका आंसर हमेशा क्या होगा आपका, वन होगा। यहाँ पर अगर वन की पावर ज़ीरो है वन आ जाएगा, इधर नाइन की पावर ज़ीरो है तो नाइन आ जाएगा, ठीक है, सॉरी वन आ जाएगा, ठीक है। अगर नाइन की पावर ज़ीरो तो क्या आ जाएगा आपका, वन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या दे रखा था, यहाँ पर आपको दे रखा था टू की पावर ज़ीरो दे रखी थी, और क्या दे रखी थी, सेवन की पावर ज़ीरो दे रखी थी। तो टू की पावर ज़ीरो किसकी इक्वल होती है आपकी, वन की इक्वल होती है। सेवन की पावर ज़ीरो किसकी इक्वल होती है आपकी, वन की इक्वल होती है। कहाँ पर पुट कर दोगे, यहाँ पर पुट कर दोगे। वन में वन ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। नीचे तो ऑलरेडी वन है, टू को वन के साथ आप लिख भी दोगे तो वन की हम वैल्यू लिखते नहीं, तो वो सीधा आपका आंसर क्या आ जाएगा आपका, टू आ जाएगा। सो ये है आपके टेन के टेन जो थे mcqs जो क्वाइट इंपॉर्टेंट थे। इसका मैं सेकंड पार्ट भी लेकर आऊँगी। I hope you like this video. If you like please like share and subscribe to my channel. Thank you.